Students, today we will start exercise 9.4. In this exercise we multiply the binomials. Binomial को हमें मल्टीप्लाई करना, अभी तक हमने जो मल्टीप्लिकेशन की थी वो मोनोमियल्स की थी। तो बाइनोमियल में क्या है, आपको एक रूल ध्यान में रखना है। सबसे पहले आप इस टू एक्स को किसके साथ मल्टीप्लाई करोगे, फोर एक्स माइनस थ्री के साथ। बीच में प्लस है तो प्लस राइट करो। देन इस फाइव को मल्टीप्लाई करोगे किसके साथ, फोर एक्स माइनस थ्री के साथ। तो सबसे पहले आपको देखो टू एक्स को मल्टीप्लाई करना है किसके साथ, फोर एक्स माइनस थ्री के साथ। फिर फाइव को मल्टीप्लाई करना है फोर एक्स माइनस थ्री के साथ। तो यहाँ से ले लो, टू एक्स को मल्टीप्लाई करना है किसके साथ, फोर एक्स के साथ। तो सबसे पहले आप टू को मल्टीप्लाई करोगे फोर के साथ, एट, और एक्स को एक्स के साथ करोगे तो x square. Plus minus minus, अब टू एक्स को मल्टीप्लाई करना है आपको थ्री के साथ, तो टू को थ्री के साथ करोगे तो सिक्स एक्स। अब फाइव को फोर के साथ करो, देखो प्लस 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 होगा, एंड फाइव को फोर के साथ करेंगे तो twenty x plus minus minus five three ज़ा फिफ्टीन। सिर्फ ये चीज़ आपको याद रखनी है कि सबसे पहले टू एक्स को कंप्लीट बाइनोमियल के साथ मल्टीप्लाई करना है, देन फाइव को पूरे इस कंप्लीट बाइनोमियल के साथ। अगर आप ब्रैकेट राइट करते हो तो आपसे मिस्टेक नहीं होगी। First you will multiply two x with four x, then with three. तो आप देखो, आप यहाँ पे ये आपकी वैल्यू आई eight x square, like term है यहाँ पे एक्स और ट्वेंटी एक्स। ट्वेंटी एक्स में से सिक्स एक्स जाएंगे तो आपका फोर्टीन एक्स आ जाएगा, किसका, प्लस का, क्योंकि प्लस के ज़्यादा हैं, और माइनस फिफ्टीन। बस ये है आपकी बाइनोमियल की मल्टीप्लिकेशन। प्रोसेस वही है जैसे इसमें गिवन आपको y minus eight and three y minus four. तो आपको क्या करना है, सबसे पहले y को मल्टीप्लाई करना है किसके साथ, थ्री वाई माइनस फोर के साथ, बीच में माइनस है, अब एट को मल्टीप्लाई करो थ्री वाई माइनस फोर। कोई फर्क नहीं पड़ता, आपका माइनस आता है, बट रूल रूल ही है, वो फॉलो करोगे तो मिस्टेक नहीं होगी। Plus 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 and three को वन के साथ किया थ्री, वाई को वाई के साथ किया y square, plus minus minus y को फोर के साथ करोगे तो फोर वाई, यहाँ पे आया plus minus minus eight three ज़ा twenty four y, minus minus plus eight को फोर के साथ किया एट फोर ज़ा थर्टी टू। इसमें दो लाइक टर्म है आपकी, एक माइनस फोर वाई है और एक minus twenty four y. Then आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो दोनों ही माइनस के हैं, तो माइनस के ट्वेंटी फोर और फोर ये हो जाएंगे माइनस के twenty eight y and plus thirty two. बहुत ईजी है, इसको करना बिल्कुल ही आसान है। जैसे अब आपको ये दे रखा है टू पॉइंट फाइव, L minus zero point five M and multiply करना हम, हमको किसके साथ, 2.5 L plus 0.5 M। Process वही रहेगा। सबसे पहले आप 2.5 एल को मल्टीप्लाई करो इस कंप्लीट के साथ, तो क्या आएगा 2.5 L plus 0.5 M। बीच में माइनस है, माइनस राइट कर लो, ये है आपका 0.5 एम और मल्टीप्लाई करना है 2.5 L plus 0.5 M। देखो कोफिशिएंट को कोफिशिएंट के साथ मल्टीप्लाई करोगे, 2.5 को 2.5 के साथ। आपको डेसिमल की मल्टीप्लिकेशन अच्छे से आती है। अगर मैं कहूँ कि 2.5 को मल्टीप्लाई करो 2.5 से, तो डेसिमल हटा दो। 25 को 25 से करोगे तो आपका आएगा 625। अब पॉइंट देखो, अगर 2 के बाद है 1 2, तो पॉइंट 2 के बाद आ जाता है। तो this is the multiplication of decimal. ये ध्यान रखना है आपको कि पॉइंट कैसे प्लेस करना है। पॉइंट हटा के हम मल्टीप्लाई करते हैं, then after we will put here the point. जैसे 1 2 के बाद है तो 2 के बाद, एंड 1 के बाद है तो 1 के बाद। तो अब first we will multiply 2.5 with 2.5, तो आंसर आया आपका 6.25, क्योंकि 25 25 मल्टीप्लाई किया 625 आया, पॉइंट दो के बाद आएगा। एल को एल के साथ मल्टीप्लाई किया L square plus plus plus, देखो 25 को 0.5 के साथ आप 5 से मल्टीप्लाई कर दो, क्या आएगा 125 आएगा, 2 के बाद पॉइंट है तो 1.25 और एल को एम के साथ करोगे तो L M, plus minus minus 5 को करना है 25 के साथ, आंसर आया 125, 2 के बाद पॉइंट है तो आप 2 के बाद पॉइंट लगा दो एम एल, तो आप इसको भी एल एम लिख सकते हो। नेक्स्ट आपका प्लस माइनस माइनस 0.5 को 0.5 मतलब 5 को 5 के साथ, तो 25 और पॉइंट आना है 2 के बाद, तो 0.25 एम स्क्वायर। अब चेक करो 1.25 एल एम प्लस है, 1.25 एल एम माइनस है, दोनों वैल्यू कट हो जाएंगी, रिमेनिंग वैल्यू बची आपकी 6.25 L square minus 0.25 M square. Now come to the next part of question number. ये है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, इसमें आपको मल्टीप्लाई करना है ए प्लस थ्री बी को एक्स प्लस फाइव के साथ। देखो अगर आपको लगता है कि आप इसको इसके साथ खोलना चाहते हो तो आप ये भी कर सकते हो, अदरवाइज इसके साथ भी करेंगे देन भी कोई प्रॉब्लम नहीं है।
ए को मल्टीप्लाई करो किसके साथ, एक्स प्लस फाइव के साथ, तो एक्स प्लस फाइव राइट कर दो, बीच में साइन प्लस है तो प्लस। अब थ्री बी को मल्टीप्लाई करेंगे किसके साथ, एक्स प्लस फाइव के साथ। अब देखो ए को एक्स के साथ मल्टीप्लाई करोगे ए एक्स आएगा, ए को फाइव के साथ मल्टीप्लाई करोगे फाइव ए आएगा, थ्री बी को एक्स के साथ करोगे three b x and three b को फाइव के साथ करोगे तो ये आएगा आपका फिफ्टीन बी। अब ये चीज़ देखो, आपका जो एक्स है a x plus three b x, ये एक जैसा है, बाकी तो फाइव ए और ये बी है, ये मैच नहीं हो रहा, तो आप इसको कंबाइन कर सकते हो। तो इसमें से आपका एक्स कॉमन आ जाएगा, आप इसको लिख सकते हो ए प्लस थ्री बी और बाकी एज इट इज़ राइट कर दो, ये हो गया आपका आंसर। तो ये तो एक सिंपल सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट में देखो टू पी क्यू को मल्टीप्लाई करना है आपको किसके साथ, टू पी क्यू को मल्टीप्लाई करना है three p q minus two q square के साथ, बीच में साइन प्लस है, थ्री क्यू स्क्वायर को मल्टीप्लाई करना है three p q minus two square. यहाँ देखो टू पी क्यू को थ्री पी क्यू के साथ करोगे टू थ्री जा सिक्स, पी को पी के साथ किया पी स्क्वायर एंड क्यू को क्यू के साथ किया q square, plus minus minus, two को टू के साथ किया फोर, देखो पी यहाँ नहीं है तो पी एज इट इज, एक क्यू है और यहाँ पे क्यू स्क्वायर है तो क्यू की पावर थ्री हो जाएगी। अब ये मल्टीप्लाई करो, थ्री को थ्री के साथ nine, P as it is, ये क्यू स्क्वायर है और क्यू स्क्वायर को क्यू के साथ करोगे तो क्यू की power three, plus minus minus, three को टू के साथ किया six, q square q square, q की पावर फोर। अब इसमें दो लाइक टर्म है आपके, एक पी क्यू थ्री, एक नाइन पी क्यू थ्री, दोनों लाइक टर्म को आप ऐड कर दो तो ये आंसर आया आपका six p square q square, nine में से फोर गया five, p q three and six q four. एक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, this is the part of six question number one कि हाउ टू सिंप्लीफाई दिस। तो देखो इसमें आपको तीन चीज़ें दे रखी हैं, तो पहले एक काम करो, आप इसको फोर के साथ मल्टीप्लाई कर लो, फिर हम इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले लिखो three by four a square, ये है आपका बी स्क्वायर। अब फोर के साथ इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ए स्क्वायर, देखो four a square minus four two जा एट बाई थ्री। मैंने कुछ नहीं किया है, सिर्फ फोर को अंदर लेके गई हूँ और अंदर उसकी मल्टीप्लिकेशन हुई, पहले ए स्क्वायर के साथ फोर ए स्क्वायर, फिर फोर टू जा eight a by eight by three b square. अब मैं इसको ओपन करूँगी एज यूजुअल जो हमने ये किए हैं। तो सबसे पहले आप three by four a square को मल्टीप्लाई कर दो किसके साथ, four a square minus eight by three b square के साथ, फिर प्लस थ्री बी स्क्वायर को मल्टीप्लाई करो four a square minus eight by three b square के साथ। अब देखो मल्टीप्लिकेशन में सबसे पहले क्या होता है, कोफिशिएंट। कोफिशिएंट क्या है यहाँ पे, three by four and four, sign तो हो चुका three by four and four. अब ए स्क्वायर को ए स्क्वायर के साथ करोगे तो ए की पावर फोर। अब plus minus sign minus three by four को मल्टीप्लाई करना है आपको एट बाई थ्री के साथ, ए स्क्वायर को किसके साथ करोगे आप, बी स्क्वायर के साथ, प्लस थ्री को मल्टीप्लाई करना है आपको फोर के साथ, थ्री को मल्टीप्लाई करोगे फोर के साथ तो दिस इज ट्वेल्व, बी स्क्वायर को ए स्क्वायर के साथ करोगे तो ये आएगा आपका a square b square, plus minus minus three को मल्टीप्लाई करना है किसके साथ, एट बाई थ्री के साथ, और बी स्क्वायर को बी स्क्वायर के साथ करोगे तो बी की पावर फोर। देखो हमने, अ, पहले साइन को मल्टीप्लाई किया, देन हमने कोफिशिएंट को मल्टीप्लाई किया, अब हम उनको सिंप्लीफाई कर लेंगे। देखो यहाँ देखो फोर से फोर कट गया, थ्री ए की पावर फोर बचा, यहाँ फोर टू जा, थ्री से थ्री कट गया, minus two a square b square, यहाँ twelve a square b square, यहाँ थ्री से थ्री कट गया और माइनस एट बी की पावर फोर। इसमें दो लाइक टर्म है, a square b square plus के ट्वेल्व और माइनस के टू, तो ये हुआ three a four plus ten a square b square, देखो ट्वेल्व में से टू गए टेन और माइनस एट ए फोर, बस एट बी फोर, क्योंकि ये बी फोर है। तो this is your question number one. Now come to the next question. This is question number two. In this given that find the product. आपको इसकी प्रोडक्ट फाइंड करनी है, मीन्स आपको मल्टीप्लाई ही करना है। तो अब आप इनको मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करो। फाइव माइनस टू एक्स को किसको, किसके साथ मल्टीप्लाई करना है, थ्री प्लस एक्स के साथ। मैंने एक पार्ट और लिया है, p square minus q square को मल्टीप्लाई करना है टू पी प्लस क्यू के साथ, क्योंकि बहुत ही ईजी है, मुझे नहीं लगता कि मुझे ज़रूरत है करवाने की, आप खुद ही कर लोगे। बाकी दो पार्ट मैंने इसमें छोड़ रखे हैं। तो आप फर्स्ट पार्ट देखो, सबसे पहले आप इसको किसके साथ मल्टीप्लाई करोगे, फाइव को मल्टीप्लाई करना है थ्री प्लस एक्स के साथ, बीच में माइनस साइन है तो माइनस साइन लगा दो, टू एक्स को मल्टीप्लाई करना है किसके साथ, थ्री प्लस एक्स के साथ। अब देखो फाइव थ्री जा फिफ्टीन एंड फाइव एक्स, आपने फाइव के साथ मल्टीप्लाई किया, अब प्लस माइनस माइनस टू को थ्री के साथ करोगे टू थ्री ज सिक्स, अब plus minus minus two x square. तो यहाँ पे दो लाइक टर्म है, एक फाइव एक्स एक सिक्स एक्स है, तो माइनस के ज़्यादा हैं तो माइनस के एक्स बच जाएंगे और माइनस टू एक्स स्क्वायर। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। एक और है ऐसा ही, P square minus Q square को मल्टीप्लाई करना है टू पी प्लस क्यू के साथ, तो सबसे पहले आप पी स्क्वायर को मल्टीप्लाई कर दो टू पी प्लस क्यू के साथ, माइनस क्यू स्क्वायर को मल्टीप्लाई करो टू पी प्लस क्यू के साथ। तो सबसे पहले वन है, टू वन जा टू और पी की पावर टू और पी पी की power three plus P square Q, plus minus minus two one जा टू और देखो ये क्यू की पावर टू और P plus minus minus Q की पावर थ्री। अब इसमें से एक भी लाइक टर्म नहीं है, देखो ये पी स्क्वायर क्यू है, ये क्यू स्क्वायर पी है, तो ये लाइक नहीं हो सकती क्योंकि इनके पावर सेम नहीं है, तो इसको एज इट इज छोड़ो क्योंकि लाइक टर्म होती तो हम ऐड और सब्ट्रैक्ट करते, बट इन केस कोई भी लाइक टर्म नहीं है तो लीव एज इट इज। अब आता है आपका question number three, most important question. इसमें गिवन है प्रोडक्ट ही है, आपको सिंप्लीफिकेशन के लिए दे रखा है, इट मीन्स जो प्रोडक्ट है तो प्रोडक्ट फाइंड आउट करना, तो यही काम है इसमें करना है हमें। तो देखो यहाँ पे दे रखा है एक्स स्क्वायर, इसको मल्टीप्लाई करना आपको एक्स प्लस फाइव के साथ, तो एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई करो एक्स प्लस फाइव के साथ, बीच में माइनस है, फाइव को मल्टीप्लाई करो एक्स प्लस फाइव के साथ। अब पीछे दे रखा है ट्वेंटी फाइव, देखो भाई भूल मत जाना इसको क्योंकि ये भी इसी का पार्ट है। तो अब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे एक्स स्क्वायर को एक्स के साथ, तो ये एक्स की पावर थ्री देगा, प्लस ये होगा आपका five x square plus minus minus ये हो गया आपका five x plus minus minus twenty five और प्लस ट्वेंटी फाइव। अब दो चीज़ें तो मुझे कैंसिल होती हुई दिखाई दे रही हैं, minus twenty five plus twenty five, okay यहाँ पे कहीं नहीं, फाइव एक्स और फाइव एक्स स्क्वायर कैंसिल नहीं होगा क्योंकि देखो ये एक्स स्क्वायर है और ये खाली एक्स है, तो इसको छोड़ दो, इसको एज इट इज। तो आंसर होगा आपका एक्स की power three plus five x square और माइनस फाइव एक्स। चलो अब करते हैं इसका next part of question number three. This is question number three part four. इसमें भी वही काम है कि आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई करोगे तो देखो सबसे पहले ए को मल्टीप्लाई करना है किसके साथ, सी माइनस डी के साथ, तो ए को मल्टीप्लाई करो सी माइनस डी के साथ, बीच में साइन प्लस है, बी को भी मल्टीप्लाई करो सी माइनस डी के साथ। नेक्स्ट प्लस है, ए को मल्टीप्लाई करो किसके साथ, सी प्लस डी के साथ, माइनस बी, बी को करो सी प्लस डी के साथ। अब बचा प्लस टू, अगर आप इसको करोगे तो ए सी आएगा और प्लस टू बी डी, आपने टू के साथ मल्टीप्लाई कर दिया। अब आप इसको ओपन कर लो, ए को सी के साथ किया A C plus minus minus A D, बी को सी के साथ किया B C plus minus B को डी के साथ B D plus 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 A को ये सी है आपका ए सी और ए को डी के साथ ए डी। अब देखो प्लस माइनस माइनस बी को सी के साथ B C minus B D और यहाँ बचा है आपका two A C and two B D. अब लाइक टर्म ढूंढो। सबसे पहले यहाँ ए सी है और ये भी ए सी है, तो कितना हो गया आपका टू ए सी। ओके नहीं, ए सी प्लस ए सी और प्लस टू ए सी, तो टोटल आपके हो गए फोर ए सी। अब minus A D, okay plus A D cancel, zero, plus B C minus B C again cancel, zero, minus B D minus B D minus two B D और प्लस टू बी डी। और कोई टर्म बची? ये हम ले चुके हैं, ये भी ले चुके हैं, तो ये दोनों आपस में अगेन कैंसिल हो गई और आपका आंसर क्या आया फोर ए सी। प्रोसेस सेम है, थोड़ा लेंदी हो सकता है, दो की जगह तीन टर्म दे दी, तीन की जगह चार दे दी, बट प्रोसेस तो वही है। अब जैसे आप इसको देखो, सबसे पहले आप क्या करोगे, एक्स से ओपन करोगे two x plus y, plus y से ओपन करोगे टू एक्स प्लस वाई। अब यहाँ पे ओपन करो एक्स, एक्स को मल्टीप्लाई करोगे इसके साथ एक्स माइनस वाई के साथ, फिर टू वाई के साथ मल्टीप्लाई करोगे एक्स माइनस वाई की। कर लेते हैं मल्टीप्लाई, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा टू एक्स स्क्वायर, एक्स को वाई के साथ करोगे तो एक्स वाई, प्लस होता है तो कोई प्रॉब्लम होती नहीं, टू वन जा टू एक्स वाई और वाई को वाई के साथ किया वाई की पावर टू। अब देखो प्लस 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 एक्स को एक्स के साथ किया square, plus minus minus x y, two y को एक्स के साथ करोगे तो टू एक्स वाई और plus minus minus two y square. अब ढूंढो like term, two x square x square means three x square, x y two x y, देखो एक्स वाई से तो एक्स वाई ये कैंसिल हो गया, two x y two x y means four x y plus y square, और कहीं वाई स्क्वायर नहीं है, minus two y square, minus two में से एक गया तो आपके माइनस वाई स्क्वायर। और चेक कर लो और कोई रहता है नहीं, और कुछ नहीं है, ये हम ऐड कर चुके हैं। Now this is part fifth of question number 3। Now come to the last part of this exercise.
This is seven part of question number 3. What is given that आपको इसको पहले इसके साथ कंप्लीट के साथ मल्टीप्लाई करना है, देन माइनस फोर वाई के साथ इसके साथ कंप्लीट मल्टीप्लाई। सबसे पहले वन पॉइंट फाइव एक्स ले लो, मल्टीप्लाई करोगे किसके साथ, one point five x plus four y plus three, फिर माइनस फोर वाई के साथ मल्टीप्लाई करेंगे one point five x plus four y plus three. Direct multiplication में मिस्टेक हो सकती है, तो first you will write this step properly. अगर आप ये राइट करते हो तो आपके मिस्टेक के चांसेस ज़ीरो हैं। तो अगर आपने यहाँ पे राइट किया 1.5 1.5, थोड़ी देर के लिए पॉइंट को भूल जाओ, 15 इंटू 15 आपको पता है 225 होता है, 15 का स्क्वायर। अब 2 के बाद पॉइंट आ जाएगा, x को x के साथ किया x स्क्वायर, 15 को 4 के साथ करोगे आपको पता है 60 आता है, एक के बाद पॉइंट है तो 6.0 हो गया, और x को y के साथ एक्स वाई। 15 को 3 से किया 45 होता है, एक के बाद पॉइंट साथ में x हो गई multiplication. Then plus minus minus 15 four जा 60, एक के बाद पॉइंट है तो 6.0 और x y. Again plus minus minus 4 को 4 के साथ किया 16, वाई को वाई के साथ किया y square, plus minus minus 12, 3 को 4 के साथ किया 12 वाई, ये हुआ माइनस फोर पॉइंट फाइव एक्स और प्लस ट्वेल्व वाई। जो पहले दिखा उसको मैंने काट दिया, ये माइनस ट्वेल्व वाई है और प्लस ट्वेल्व वाई, यही mine plus four point five x है और ये minus four point five x. और चेक कर लो, ये six point zero x y है, ये minus six point zero x y है। ऑलमोस्ट सारी, ऑलमोस्ट सारी वैल्यूज आपकी कट हो गई, बाकी जो बचा वो क्या है आपका two point two five x square और minus sixteen y square. This is your answer. Next एक आपको दे रखा है 3 को, 3 को कैसे करना है, प्रोसेस सेम है। पहले आप इसको ए के साथ करो, a plus b plus c minus c, फिर इसको बी के साथ करो, बीच में प्लस का साइन है, plus a plus b minus c, फिर इसको सी के साथ करो, c a plus b minus c. तो आप ऐसे ओपन करोगे इसको। अब मल्टीप्लाई कर दो, मल्टीप्लिकेशन सिंपल है, a square a b minus a c, इसको इसके साथ करोगे b a plus b square minus b c, ये c a c b minus c square. अब like term a b a b a c cancel, और कुछ minus b c plus b c cancel. अब चेक कर लो हमारा ए सी नहीं कटा है, यहाँ माइनस है और यहाँ प्लस ए सी, हमारा ए बी नहीं कटा है तो यहाँ भी ए बी है और यहाँ भी ए बी है, तो ये टू ए बी बच जाएगा और साथ में क्या बचा, A square plus B square A B A B two A B. तो ये आ जाएगी आपकी क्या मल्टीप्लिकेशन, एक सी स्क्वायर और बचा है कहीं भी, this is your C square. So this is your answer. Now this is your exercise 9.4. I hope you can do easily by the given explanation. Have a good day.